नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। सुप्रीम कोर्ट में पहलवानों का केस बंद, जी हां, आगे की सुनवाई नहीं होगी। चीफ जस्टिस इस मामले को लेकर बोले कि एफआईआर दाखिल हो गई है। जी हां, इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। दरअसल भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष brijbhushan singh के खिलाफ जंतर मंतर पर धरने पर बैठे हुए पहलवानों की याचिका पर गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान chief justice DY Chandrachud, justice JB Pardiwala और जस्टिस पीएस नरसिम्हा की बेंच के सामने दिल्ली पुलिस ने brijbhushan शरण सिंह के खिलाफ दर्ज एफआईआर यानी कि फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में क्या प्रगति हुई है, इसकी रिपोर्ट दाखिल की। सभी पक्षों की दलीलें सुनी गई और सभी पक्षों की दलीलें सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस मामले में एफआईआर दर्ज हो गई है, नाबालिग शिकायतकर्ता का बयान दर्ज हो चुका है, रिकॉर्ड में ले लिया गया है और याचिका का उद्देश्य एफआईआर था जो पूरा हो चुका है, जो उद्देश्य पूरा हो गया, इसलिए अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आगे अब इसमें सुनवाई नहीं होगी। सभी शिकायतकर्ताओं को सुरक्षा भी दे दी गई है और इन सब तथ्यों को देखते हुए इसकी सुनवाई यहीं पूरी की जाती है, ये कहा गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और आगे सुप्रीम कोर्ट में कहा कि अगर आगे कोई और मसला आता है तो पहलवान high court या फिर संबंधित मजिस्ट्रेट की कोर्ट में जा सकते हैं। तो ये कहा गया पहलवानों से कि high court में जाइए या मजिस्ट्रेट कोर्ट में जाइए। इससे पहले सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बेंच को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक नाबालिग समेत सभी सात शिकायतकर्ता महिला पहलवानों को सुरक्षा मुहैया कराई गई है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने और भी इस मामले में आगे कहा कि सभी बातों के लिए अगर शिकायतकर्ता यहां यानी कि सुप्रीम कोर्ट में आएंगे तो ये सही नहीं है। दिल्ली पुलिस जो है वो अपना काम कर रही है, इसमें इन्वेस्टिगेशन चल रही है, एफआईआर दर्ज हुई है, जांच चल रही है। वहीं लेडी सीनियर ऑफिसर के जरिए महिला पहलवानों की शिकायत पर काम भी इस समय चल रहा है, लेकिन हर बात के लिए अदालत में अर्जी दाखिल करना सही नहीं है। इस पर सीजेआई ने उनसे पूछा, सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने उनसे पूछा कि महिला पहलवानों के बयान सीआरपीसी एक सौ चौंसठ के तहत मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज करा लिए गए हैं, यह सवाल पूछा गया। और जवाब में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बोला कि नाबालिग शिकायतकर्ता का बयान दर्ज हुआ है, अन्य के नहीं। वहीं पुलिस अभी आरोपों की जांच कर रही है, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और जल्द ही अन्य महिला पहलवानों के बयान भी दर्ज कराए जाएंगे, ये कहा गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो बृजभूषण शरण सिंह की तरफ से वरिष्ठ वकील हरीश साल्वे सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, रिप्रेजेंट किया हरीश साल्वे ने brijbhushan singh को, और उन्होंने कहा कि उनके मुवक्किल का पक्ष भी सुना जाए। साल्वे ने कहा कि मेरे मुवक्किल के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और उन्हें इस मामले में पक्ष भी नहीं बनाया गया, तो उनकी भी बात सुननी चाहिए, इसलिए उनका पक्ष जो है वो सुना जाना चाहिए, ये कहा गया हरीश साल्वे की तरफ से brijbhushan singh के लिए। वहीं पहलवानों के वकील नरेंद्र हुड्डा ने कहा कि नाबालिग को नोटिस नहीं दिया गया बयान दर्ज करने के लिए। तीन घंटे तक बयान दर्ज हुए कल दोपहर में 160 के नोटिस के तहत बयान दर्ज कराने के लिए आए थे। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो यहां पर कहा गया कि चार शिकायतकर्ताओं के बयान शाम को जो है दर्ज हुए। आरोपी मीडिया में शिकायतकर्ताओं के बारे में लगातार बयान दे रहे हैं। इस पर सीजेआई चंद्रचूड़ ने उनसे पूछा कि जो मीडिया में लगातार बयानबाजी हो रही है कि अब शिकायतकर्ता पहलवान सुप्रीम कोर्ट से आखिरकार क्या चाहते हैं, यह सवाल पूछा गया। अब क्या चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट से? वे एफआईआर के लिए यहां पर आए थे, एफआईआर दर्ज हो चुकी है, उसके बाद भी वो बैठे हुए हैं। वहीं सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बोला कि शिकायतकर्ता महिला पहलवान भी लगातार टीवी पर बयान दे रही हैं, सभी धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए हैं। और बृजभूषण के वकील हरीश साल्वे ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता का समर्थन किया इस बयान को लेकर के। वहीं दूसरी तरफ एसजी ने कल की घटना पर सुप्रीम कोर्ट से कहा, जो रात में झड़प हुई थी उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में कहा गया कि एक राजनीतिक पार्टी के लोग बेड लेकर धरना स्थल पर पहुंच गए थे, पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की, उस समय धक्का मुक्की हुई क्योंकि परमिशन नहीं थी, उसके बावजूद जानबूझ करके आम आदमी पार्टी के जो वहां पर कार्यकर्ता पहुंचे थे somnath bharti के साथ, वो वहां जाकर के बेड लगाना चाहते थे। इसी, इसी बीच जो है मेडिकल की भी बात सामने आई, जो कहा गया, आरोप लगाया गया कि पुलिस वाले जो है शराब पी कर आए थे, उसमें मेडिकल भी हो गया, उसको लेकर भी कहा गया किसी ने जो है शराब नहीं पी थी। वहीं दूसरी तरफ यह कहा गया कि मजिस्ट्रेट के समक्ष शिकायतकर्ताओं के बयान जो है जल्द दर्ज किए जाएंगे। दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने अपने हलफनामे में कहा कि नाबालिग को सुरक्षा दी गई है। इतना ही नहीं, यह बताया गया कि दूसरे जो शिकायतकर्ता हैं उनको भी सुरक्षा दी गई है। वहीं सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई का उद्देश्य एफआईआर को लेकर था जो दर्ज हो चुकी है, यहां याचिका पर सुनवाई बंद की जा रही है, यह कहा गया सुप्रीम कोर्ट में। और आगे के लिए सलाह दी गई कि भविष्य में किसी भी दिक्कत के संबंध में पहलवान संबंधित मजिस्ट्रेट या फिर high court का रुख कर सकते हैं, ये सलाह उनको दी गई।
क्योंकि लगातार अभी भी सवाल उठ रहे हैं कि जो एफआईआर की मांग थी वो तो पूरी हो चुकी है। वहीं सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला तब आया है जब जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलवानों और पुलिस कर्मियों के बीच झड़प हुई है देर रात को। जंतर मंतर पर अगर बात की जाए तो बुधवार देर रात को झड़प हुई, जिसमें पहलवान राकेश यादव और Vinesh Phogat के भाई दुष्यंत को चोटें आई हैं। और दिल्ली पुलिस का इसको लेकर के कहना है कि रेसलर पर बल प्रयोग नहीं किया गया है, बल्कि पांच पुलिस वाले घायल हुए हैं आपसी झड़प में। और आगे उन्होंने कहा कि हमने पुलिसकर्मियों का मेडिकल भी करवाया है, कोई भी नशे में नहीं पाया गया है, तो यानी कि बेबुनियाद आरोप है। लगातार 12 दिन से धरना दे रहे रेसलर्स ने झड़प के बाद गुरुवार को कहा कि हम सभी मेडल्स जो हैं, जो उनको मेडल्स मिले हैं, वो भारत सरकार को लौटा देंगे। ध्यान से सुनिएगा, मेडल लौटा देंगे। महावीर फोगाट ने भी कहा कि वह अपना द्रोणाचार्य अवार्ड जो है उसको लौटा देंगे। दरअसल ये जो पूरी समय कॉन्स्पिरेसी चल रही है, इस बीच केजरीवाल का भी बयान आया। अरविंद केजरीवाल इसको लेकर के कह रहे हैं कि देश के चैंपियन खिलाड़ियों के साथ इतना गलत बर्ताव और ये बेहद दुखद है, शर्मनाक है। तमाम सवाल उठाए गए, लेकिन इसी बीच सवाल ये उठता है कि बिना परमिशन के आम आदमी पार्टी के विधायक और पूर्व मंत्री somnath bharti वहां पर बेड लेकर आखिरकार क्यों पहुंचे? और जब पहुंचे और पुलिस ने मना किया, रोका कि परमिशन नहीं है, आप यहां पर ऐसे बेड जो है नहीं लगा सकते इतनी भारी संख्या में, उसके बाद वहां पर हंगामा जो बरपा, उसको लेकर के जो सवाल उठाए जा रहे हैं, पुलिस पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि पुलिस ने लाठियां बरसाई, जबकि वो वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहे हैं। हमने आपको पहले भी बताया था, जिसमें साफ तौर पर यह सुना जा सकता है जो पहलवान कह रहे हैं कि पंखे से लगी है, जो वहां पर पंखे लगे थे उस पंखे से गलती से चोट लगी है, पंखे से चोट लग जाती है और आरोप किस पर लगाया जाता है? दिल्ली पुलिस पर। और सोशल मीडिया पर एक माहौल तैयार किया जाता है कि दिल्ली पुलिस ने लाठियां मार दी, दिल्ली पुलिस ने जबरदस्ती जो है घसीटा, जबकि कानून को हाथ में लेने का प्रयास किसने किया, आम आदमी पार्टी के नेता वहां पर अपने समर्थकों के साथ क्यों पहुंचे, इसको लेकर के बड़ा सवाल है। और बार-बार इसमें यही चीज सामने आ रही है कि एक तरफ जब जांच जो है वो चल रही है, एफआईआर दर्ज हो चुकी है, तो दूसरी तरफ लगातार अभी भी ये धरने पर बैठे हुए हैं। और इस बीच वो जो नियम बनाया गया था कि ट्रायल से गुजरना होगा ओलंपिक कोटा रखने वाले खिलाड़ियों को भी, बार-बार उसकी बात सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं ये वो खिलाड़ी हैं जो उस ओलंपिक कोटा से ही डायरेक्ट ओलंपिक में प्रवेश करना चाहते हैं, बल्कि ट्रायल में नहीं जाना चाहते। अब सच्चाई क्या है कुछ दिनों में आपके सामने होगी, लेकिन आपकी क्या राय है इस पर? जो सुप्रीम कोर्ट में पूरी सुनवाई हुई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपका एफआईआर की आपकी मांग थी, एफआईआर दर्ज हो चुकी है, आप जो है मजिस्ट्रेट कोर्ट में जाइए, high court में जाइए। और इसमें सोलिसिटर जनरल का भी यही कहना है कि डायरेक्ट जो है हर चीज के लिए सुप्रीम कोर्ट आया जा रहा है और एफआईआर की मांग पूरी हो चुकी है, उसके बावजूद लगातार जो है यहाँ पर इस तरह की बयानबाजी लगातार मीडिया में दी जा रही है। लेकिन आपका क्या रुख है, आपकी क्या राय है, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इसमें आपको क्या एंगल लग रहा है और बार-बार इसमें जो एक जिक्र हो रहा है वो उस रूल को लेकर के जो डब्ल्यूएफआई ने बदला, brijbhushan शरण सिंह के नेतृत्व में बदला गया कि ट्रायल से गुजरना पड़ेगा अगर ओलंपिक्स जाना है फिटनेस के लिए, या फिर उस समय आप खेलने लायक सक्षम है या फिर नहीं, उसके लिए ट्रायल से गुजरना पड़ेगा। उसका पूरा कॉन्स्पिरेसी इसमें खुल करके सामने आ रहा है। आपकी जो भी राय हो आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।